हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है MK Academy में। मैं बोल रहा हूं महेश सिंह और आज हम आपको रीजनिंग क्लासेस के अंदर कराने जा रहे हैं Venn diagram, यानी वेन आरेख, जो कि रीजनिंग का एक चैप्टर है। उसके क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं जो कि एग्जाम में बार बार पूछे गए हैं। जैसे कि मैं बताता हूं, जैसे कि railway NTPC, group D और SSC सीपीओ, एसआई और दिल्ली कांस्टेबल के जो भी हमारे एग्ज़ाम होने वाले हैं स्टेट लेवल के, उन्हों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। प्लीज़ वीडियो को स्किप ना करें, पूरी वीडियो को देखें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करिए, बेल दबाइए नई नोटिफिकेशन पाने के लिए। और आप हमें फॉलो कर सकते हैं हमारे टेलीग्राम पर, तो मैं टेलीग्राम का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। वेन आरेख के कुछ नियम हैं। तो फर्स्ट नियम हमारा क्या कहता है? फर्स्ट नियम ये कहता है कि दिया गया आरेख यानी दिया गया डायग्राम यह दर्शाता है कि वह एक वर्ग दूसरे वर्ग को पूर्ण रूप समित सहमति है, लेकिन मिला जुला नहीं है, मिला जुला नहीं है। जैसे कि आपने दे, देखे होंगे, देखो इस तरीके से, फिर एक बीच में एक और मिलता है इस तरीके से, ठीक है। कोई दो बात पूछता है कि हाँ इस तरीके से हमने देखा है, लेकिन मिला जुला नहीं है, है। नेक्स्ट में ये कह रहा है कि दिया गया आरेख यह दर्शाता है, आरेख मतलब होता है डायग्राम, ओके, कि कोई वर्ग, कोई भी वर्ग एक दूसरे में पूरी तरह सहमत नहीं है, एक एक सहमत नहीं है, लेकिन दोनों में कुछ समान है, कुछ समान है। जैसे कुछ समान होता है तो Venn diagram कैसे बनता है, इस तरीके से, फिर इस तरीके से, ठीक है। कुछ ना कुछ कुछ समान सदस्य होते हैं तो इस तरीके से हम बनाते हैं, ओके। और लास्ट पॉइंट हमारा ये कहता है कि दिया गया आरेख यह दर्शाता है कि कोई भी समान नहीं है, कोई भी क्या है, समान नहीं है। जैसे कि ये दोनों, ये अलग हो गया और ये हमारा अलग हो गया, ठीक है। कोई भी सदस्य समान नहीं है, ये हमें ये दर्शाता है, ठीक है। ये थे एक पॉइंट जो कि आपको पता होने चाहिए थे। फिर हम क्वेश्चन करते हैं तो क्वेश्चन में हमें पता पड़ जाएगा। ये कह रहा है कि नीचे दिए गए, भाई पहले इसे देखो, नीचे दिए गए प्रत्येक प्रश्न में तीन प्रकार की वस्तुएं समूह दिए गए हैं, जो आपको नीचे दिए गए चार क्रमिक आरेख में से उसी आरेख को ज्ञात करना है जो कि प्रश्न में दिए गए तीन वर्गों के समूह से संबंध सही है। भाई ये चार ऑप्शन दे रखे हैं ए बी सी डी, ठीक है। इनमें से हमें देखना है क्वेश्चन के अकॉर्डिंग कौन सा इसका वो बैठेगा, ठीक है। तो ये हमारे क्या है, चार क्वेश्चन हैं, दो से लेकर पाँच तक, ये हमें अभी करने हैं। ओके, तो किस तरीके का बनेगा मैं आपको बताता रहूँगा। सेकंड क्वेश्चन हम करते हैं। सेकंड क्वेश्चन में कह रहा है कि विज्ञान, भौतिक और रासायनिक। एक होती है साइंस, साइंस आप पढ़ते हैं बच्चे, ठीक है। साइंस के अंदर आपका क्या होता है भाई, ये हो गई हमारी साइंस। साइंस के अंदर ही आपकी फिजिक्स आती है और साइंस के अंदर ही आपकी क्या आती है, केमिस्ट्री आती है, ठीक है। फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी है किसके पार्ट्स, ये तीनों साइंस के पार्ट्स। तो देखिए इस तरीके का कौन है भाई डायग्राम, ए है भाई साहब, ए आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। ए हो गया बिल्कुल ठीक भाई, साइंस के अंदर ही तो आते हैं ये तीनों, हो गया। अब नेक्स्ट, नेक्स्ट करते हैं। नेक्स्ट हमारा सेकंड है। सेकंड में कह रहा है वो कि तीसरा यानी जीव, मनुष्य और ग्रह। भाई एक जीव है और एक मनुष्य है, ठीक है। बना के देखते हैं भाई, जी ये हो गया हमारा क्या, जीव, और जीव के अंदर तो मनुष्य भी आते हैं क्योंकि मनुष्य भी एक जीव ही है। ओके, गिरह, गिरह माने घर, भाई घर आपका अलग होगा, भाई घर आपका क्या होगा, अलग होगा, ठीक है। घर तो हमारा अलग है, जीवों और मनुष्य से तो कोई संबंध ही नहीं है। तो भाई इसमें क्या है, सेकंड हमारा बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, बी हमारा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट, नेक्स्ट में हमारा ये कह रहा है भाई कि डॉक्टर, पुरुष और कलाकार, जो डॉक्टर होते हैं और पुरुष होते हैं और जो कलाकार होते हैं उनका क्या संबंध है, ठीक है। भाई जो डॉक्टर होगा, मैं आपको बता दे रहा हूँ, ये सर्किल्स के थ्रू ये हो गया हमारा डॉक्टर और ये हो गया हमारा क्या, मनुष्य, ठीक, या कलाकार मान लो, और ये हो गया मनुष्य, ठीक है। ये इस तरीके का हमारा सर्किल बनेगा, ठीक है। कुछ पुरुष कलाकार भी हो सकते हैं और कुछ पुरुष डॉक्टर भी हो सकते हैं और कुछ कलाकार डॉक्टर भी हो सकते हैं तथा कुछ डॉक्टर कलाकार भी हो सकते हैं, ठीक है। तो हमारा सी ऑप्शन बिल्कुल ठीक हो जाएगा। सी ऑप्शन क्या है, बिल्कुल ही हमारा करेक्ट हो जाएगा, ठीक। जो चौथे का आंसर जो हमारा होगा वो हमारा सी होगा। इस तरीके से क्या है, हमें देखना पड़ता है भाई, जो पुरुष, जो डॉक्टर है वो कलाकार भी हो सकता है, मनुष्य तो है ही है, वो मनुष्य है, पुरुष है, ठीक है, वो पुरुष भी हो सकता है क्योंकि लेडीज भी होती हैं अब तो डॉक्टर, और कलाकार भी। तो पांचवा हमारा क्या कहता है कि सोना, गहना, चांदी, सोना, गहना, चांदी। भाई देखो ये हो गए गहने, ठीक है। गहने भाई चांदी के भी होते हैं, ठीक है, किसके होते हैं? चांदी के भी होते हैं और भाई गोल्ड के भी होते हैं। भाई जो गहने होते हैं भाई, गहना सोना चांदी दोनों के होते हैं, कुछ गहने अन्य धातुओं के भी होते हैं, मगर यहाँ जो दे रखा है भाई ये गोल्ड हो गया, ये गोल्ड हो गया, ठीक है, ये गोल्ड हो गया, ये हमारा सिल्वर हो गया, ये है ही है आभूषण हमारे, ठीक है, गहने बोलते हैं, ठीक है। इस तरीके से यानी डी हमारा सही हो जाएगा फाइव का। इस तरीके से जो ये क्वेश्चन है ये मैंने आपको बताया कि सवाल कैसे भी वो पूछ लेता है, मगर हमें इस तरीके के उन्हें डायग्राम के रूप में प्रदर्शित करवाता है। चार ऑप्शन इस तरीके से दे देता है, फिर पूछता है कि किस में कौन सा फिट बैठ रहा है। ओके, वीडियो को लाइक करते रहें, शेयर करते रहें और चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा ये कहता है कि यदि व्रत लंबे व्यक्तियों को, व्रत जो है लंबे व्यक्तियों को, त्रिभुज सैनिकों को एवं वर्ग सख्त सख्त व्यक्तियों को निरूपित करता है तो निम्नलिखित आरेख के अंदर दी गई संख्याओं में से कौन सी संख्या केवल सख्त सैनिकों के निरूपित करती है। ठीक है भाई, ऐसे सवालों के लिए ना तो कोई फॉर्मूला होता है ना कोई वो होता है, सिर्फ माइंड यूज करने की चीज़ होती है। भाई इसको वर्ग मान लिया है हमने, क्या मान लिया है? वर्ग, और ये हमारा क्या है? व्रत, ठीक है, और जो बचेंगे वो हमारे सख्त होंगे। क्या होंगे? सख्त। इसे हमने सख्त मान लिया। तो वो पूछ रहा है केवल सख्त सैनिकों का निरूपित करना है, ठीक है, किसका? सख्त सैनिकों का, लंबों का नहीं, सख्त सैनिकों का। ओके, सख्त सैनिकों का मतलब ये है भाई ये सख्त है और जो वर्ग है हमारा, जो त्रिभुज है, ठीक है, वो हमारे सैनिक हैं, ठीक है, और जो वर्ग है ये हमारा सख्त है। तो भाई इसमें जो हमारा मिल रहा है कौन सा मिल रहा है? सिक्स मिल रहा है। कौन सा? सिक्स मिल रहा है। तो सिक्स दोनों में आ रहा है भाई, ये सख्त और सैनिक है, तो सिक्स यानी बी सी ऑप्शन हमारा बिल्कुल करेक्ट हो जाए। इस तरीके से हमें क्वेश्चन करने हैं। ओके, और एक बात और नोट कर लीजिए बच्चों, जो ये हमारा बैच स्टार्ट हुआ था, ये एक सितंबर से बैच स्टार्ट हुआ था, अब अक्टूबर का लास्ट चल रहा है। लगभग लगभग मैथमेटिक्स और रीजनिंग के सारे चैप्टर ख़त्म हो चुके हैं। एक दो चैप्टर मैथमेटिक्स में हमारी ट्रेन चल रही है, ठीक है, और रीजनिंग का शायद ये हमारा लास्ट हो जाए, फिर हमारे टॉप टेन क्वेश्चन रीजनिंग के स्टार्ट हो जाएंगे, फिर मैथ के टॉप टेन क्वेश्चन जो कि NTPC, railway और सीपीओ एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो हमने क्या करा था, जो हमारे मैथमेटिक्स में जितने भी हमारे चैप्टर हुए हैं हमने इन्हों की क्या है Playlist बना दी है। ओके, रीजनिंग की भी हमारे जितने भी चैप्टर अब तक हो चुके हैं उसकी भी हमने Playlist बना दी है। तो हमने क्या है, इन दोनों प्लेलिस्टों का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया है, तो वहाँ से जाके आप Playlist में जाके सारी वीडियो को देख सकते हो। मैथमेटिक्स की जीरो लेवल से रीजनिंग की सारी वीडियो देख सकते हो आप बिल्कुल जीरो लेवल से। ठीक है, जो कि आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। SSC, NTPC, group D और आपके NTPC ग्रुप डी और SSC के लिए जो भी हमारे एग्जाम आ रहे हैं, स्टेट लेवल के लिए दिल्ली कांस्टेबल हुआ आपका, और या यूपी कांस्टेबल, यूपीएसआई, चकबंदी, तो सभी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देरी ना करते हुए। पहले क्या हम क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। देखो, नीचे दिए गए आरेख में एक दूसरे को वंचित करते हुए आपस में संयुक्त त्रिभुज, वर्ग और वृत्त को दर्शाया गया है, जो कि क्रमिक से शहर, कठोर परिश्रम तथा शिक्षित लोगों का प्रतिबिंब करते हैं। निम्नलिखित आरेख में अंकित ए से जी क्षेत्र में कोई सा अंकित क्षेत्र ऐसे व्यक्तियों को निरूपित करता है जो कि शहरी और शिक्षित है, लेकिन कठोर परिश्रम नहीं है। कठोर परिश्रम नहीं है, ठीक है, कठोर परिश्रम नहीं है। अब हमें इसमें करना क्या है, ठीक है, ये क्या है, त्रिभुज, वर्ग और वृत्त, त्रिभुज, वर्ग और वृत्त। ठीक है, कौन कौन है, शहरी हैं, कठोर परिश्रम है और शिक्षित हैं। अब हमें क्या करना है भाई, ये हो गए हमारे जो त्रिभुज उन्होंने दे रखा है, ये शहरी है, शहरी माने सिटी, ठीक है, और ये शिक्षित है, क्या है, शिक्षित, और वो हमारा क्या हो जाएगा, कठोर परिश्रम हो जाएगा। तो उसमें ये कहा था कि ऐसे व्यक्तियों को निरूपित करना जो कि शहरी और शिक्षित हैं लेकिन कठोर परिश्रम नहीं है भाई, लेकिन कठोर परिश्रम नहीं है भाई। इसमें और इसमें कॉमन कौन सा आ रहा है, डी आ रहा है भाई, कितना आ रहा है, डी, तो डी ही हमारा आंसर हो जाएगा। वो शहरी भी है और शिक्षित भी है मगर कठोर परिश्रम करने वाला नहीं है, तो हमारा सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल दबाएं नई नोटिफिकेशन पाने के लिए। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
इसमें क्या है कि एक से आठ जो प्रश्न है हमारे निम्नलिखित आरेख में व्रत, जो हमारा व्रत है उसे बेरोजगार को और वर्ग को परिश्रम और त्रिभुज में ग्रामीण तथा आयतन में बुद्धिमान व्यक्तियों को निरूपित किया गया है। निम्न आरेख को ध्यान पूर्वक अध्ययन करके इन पर आधारित प्रश्नों के उत्तर देने हैं आपको, ठीक है। ये तो एक फिगर का था, वो हमने बिल्कुल क्लियर कर दिया है। जो हमारा क्या है व्रत, भाई ये बेरोजगार हैं, क्या है बेरोजगार, ठीक है, ये बेरोजगार हो गए आपके। और जो हमारा ये त्रिभुज है ये हमारा क्या हो गया, ग्रामीण हो गया, क्या हो गया ग्रामीण। जब भी आप क्वेश्चन करो एग्जाम के अंदर इस तरीके से आप ज़रूर लिख रहे हैं तो क्वेश्चन आपका क्या है बहुत ही आसान हो जाएगा। और ये क्या हो गया हमारे परिश्रम हो गए, ठीक है, परिश्रमी, ओके। और जी ये वाला अब हमारा क्या हो गया बुद्धिमान, ये हमारा क्या हो गया इंटेलिजेंट बोलते हैं बुद्धिमान, ठीक है। इस तरीके से हमने ये लिख लिया है भाई। अब वो कह रहा है कि ऐसे व्यक्ति, ऐसे व्यक्ति जो बेरोजगार, बेरोजगार, परिश्रम तथा बुद्धिमान हैं लेकिन ग्रामीण नहीं हैं, लेकिन ग्रामीण नहीं हैं, ये तीनों क्या हैं, ऐसे व्यक्ति जो कि बेरोजगार भी हैं, ठीक है, और आपके ग्रामीण भी हैं और बुद्धिमान भी हैं, लेकिन कठोर परिश्रमिक नहीं है। क्या नहीं है, कठोर परिश्रमिक नहीं है, ओके। अब इनमें क्या देखना है भाई, इन तीनों में देखना है भाई, कठोर परिश्रमिक तो यहाँ परिश्रमिक तथा बुद्धिमान, बेरोजगार भी हैं भाई, बेरोजगार भी हैं और ग्रामीण भी हैं, नहीं बेरोजगार हैं और परिश्रमिक भी हैं और बुद्धिमान भी हैं। तो भाई ये तीनों में क्या आ रहा है भाई, ग्रा यहाँ ग्रामीण की तो मैंने कोई बात करी नहीं है, तो त्रिभुज को तो हटा दिया है भाई। तो यहाँ देखोगे ये जो नाइन है ये हमारा कॉमन है, ये जो नाइन है हमारा कॉमन है, ठीक है, ये नाइन कॉमन आ गया। मैं आपको इसी में ही क्वेश्चन में बोल दे देता हूँ, फिर मैं आपको क्वेश्चन दिखा दूंगा। तो हमारा नाइन हो गया, ठीक है, एट का जो हमारा है वो नाइन हो गया, मैंने लिख दिया एट का जो है हमारा नाइन आंसर हो गया। अब हमारा नाइन का देखते हैं, ये पूछ रहा ऐसे व्यक्ति जो ग्रामीण नहीं हैं तथा ना ही बेरोजगार हैं और ना ही बुद्धिमान हैं लेकिन परिश्रमिक हैं, आरेख के किस क्षेत्र में इन्हें निरूपित किया गया है, ठीक है। ऐसे व्यक्ति यानी ध्यान से सुने क्वेश्चनों को। ये कह रहा है कि ऐसे व्यक्ति जो कि ग्रामीण भी नहीं है, ठीक है भाई, ग्रामीण भी नहीं है, बेरोजगार भी नहीं है और बुद्धिमान भी नहीं है, लेकिन परिश्रमिक हैं। भाई परिश्रमिक ये हैं, ये किसी से मिलजुल ना रहा, तो भाई इसका आंसर क्या हो गया, ट्वेल्व हो गया। इस तरीके से हमने ये ट्वेल्व आंसर कर दिया। अब टेंथ हमारा क्या कह रहा है, दसवां क्वेश्चन। दसवां क्वेश्चन हमारा ये कह रहा है कि ऐसे ग्रामीण जो कि परिश्रमिक तथा बेरोजगार हैं, ऐसे ग्रामीण लोग जो कि परिश्रमिक ही हैं और बेरोजगार हैं, परिश्रमिक भी हैं और बेरोजगार हैं, ठीक है, लेकिन बुद्धिमान नहीं है, वो क्या इंटेलिजेंट यानी बुद्धिमान नहीं है, तो आर एक में किसको दर्शाते हैं, तो भाई ये दर्शाएगा दो को, ठीक है। ये तीनों हैं, ये भाई पारिश्रमिक भी है और ग्रामीण भी और बेरोजगार भी है, लेकिन ये बुद्धिमान नहीं है, तो इसका आंसर कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा, ठीक है। क्या हो जाएगा, दो हो जाएगा। लास्ट क्वेश्चन हमारा क्या कहता है, ऐसे ग्रामीण परिश्रम व्यक्ति जो कि ना तो बेरोजगार हैं, ना तो बेरोजगार हैं और ना ही बुद्धिमान हैं। बताइए, जो ना तो बेरोजगार हैं, बेरोजगार भी नहीं और ना ही वो बुद्धिमान है, यानी ग्रामीण और वो परिश्रमिक हैं, ग्रामीण और परिश्रमिक हैं, तो इसका आंसर क्या होगा भाई, परिश्रमिक हैं और बेरोजगार हैं। ओके, तो भाई जो परिश्रमिक में और बेरोजगारी में हमारा कोई अंतर नहीं बैठता, तो इसमें हो जाएगा किसी भी क्षेत्र में नहीं है। ऐसे लोग क्या है, नन हो गया, no answer, none, none of the these, ठीक है। अब क्या है, हम इन्हों के क्वेश्चन मिला लेते हैं। एट का हमारा नाइन है, नाइन का ट्वेल्व है, टेन का दो है, और ये इस तरीके से ये मैंने एक साथ कर दिए हैं क्योंकि फिर पेज को करते तो फिर ये डायग्राम नहीं दिख पाता, इसलिए मैंने सारा एक साथ कर दिया। मैं आपको दिखा दूं, इसमें पूछ रहा है ये एट वाले का, इसका हमारा कितना आंसर था, एट वाले का था हमारा कितना, नाइन था, तो ये रे हमारा डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके, इसमें क्या है, जो हमारा नाइन्थ क्वेश्चन था इसका हमारा आंसर क्या बैठा था, इसका आंसर बैठा था हमारा ट्वेल्व, ठीक है, तो सी ऑप्शन हो जाएगा। और दसवें का हमारा क्या आंसर बैठा था, डी बैठा था, ठीक है, तो हमारा डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। और इसका बैठा था हमारा इसमें से कोई नहीं, तो हमारा डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे, ठीक है। इस तरीके से हमने ये क्वेश्चन करे थे। इस तरीके से वो क्या एक पजल टाइप में भी दे सकता है बैंक के अंदर, यानी चार से पाँच क्वेश्चन दे देता करिए। और ये हमारे भाई साहब पूछे तो जाते हैं, कांस्टेबल जैसे यूपी के स्टेट लेवल के जितने भी एग्जाम हैं सभी में ये पूछे जाते हैं। ओके, तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। तो Venn diagram की किस तरीके से क्वेश्चन आए हैं और किस तरीके से करते हैं, बस ये जो दो तीन टॉपिक थे वो मैंने आपको बता दिए हैं, इससे ज़्यादा एग्जामिनर कोई पूछता नहीं है, ठीक है। ये मैंने आपको बता दिया। मैथमेटिक्स और रीजनिंग का Playlist आपको हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहाँ से आप उन्हें देख सकते हो और ज़रूर देखें जाके, और अपने दोस्तों में भी शेयर करें अधिक से अधिक। और मैं आपको बता दूं, आपको जनरल अवेयरनेस आपको पढ़नी है, जनरल अवेयरनेस पढ़नी है तो हिस्ट्री के एमसीक्यू के क्वेश्चन और तुम्हारे जियोग्राफी के एमसीक्यू के क्वेश्चन और इंडियन पॉलिटी के इन एमसीक्यू के क्वेश्चन आप देख सकते हो हमारे यूट्यूब चैनल पर जाके। इनकी भी Playlist हमने दे रखी है। जब आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो हमारे यूट्यूब चैनल पर पहुंचने के बाद में आप Playlist वाले ऑप्शन में जाना, तो वहां से आपको सभी की Playlist मिल जाएगी। हिस्ट्री के, जियोग्राफी के और इंडियन पॉलिटी के क्वेश्चन इस समय सबसे ज़्यादा पूछे जाते हैं, ठीक है। सबसे पहले करंट अफेयर, फिर उसके बाद हिस्ट्री, जियोग्राफी और इंडियन पॉलिटी, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दे रखे हैं आपके, यानी यूपीएससी से लेकर आपके एमटीएस यानी स्टेट लेवल के चपरासी तक के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन में से हंड्रेड परसेंट आपका फंसेगा, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, thank you, धन्यवाद।